सिद्धू मुसेवाला और बाबा सिद्धिकी के गातल में मुलवेज भारत का बजनामे जमाना गैंग लॉरेंस मिश्णोई बॉलवूड दबंग स्टार का उनिस सौट थानवे से जाने दिश्मन है बिश्णोई जो ओपन चैनेंज की बात हो जाने क्या मुडी ये तरीके इस्तेमाल किया है जो मुसल्मानों के साथ हिंदुस्तान में कर रहा है लॉरेंस ने बहुत बड़ी गल्ती किये जो बाबा सिद्धिकी के अपर आरकत करके तूने ना मुंबई के सोयवे सेरो को जगा दिये ये जो दाड़ी वाले लोग हैं ये कैमरा के सामने कैसे आ जाते हैं ये तो हराम है बिश्नोई जो है इनके बारे में बात करना बड़ा जुरूरी हो चुका हुआ है क्योंके पाकिस्तान के मेंस्री मीडिया पर हर टाइम आप इन ही की खबर चल रही है कैनेडा में सिक रहनुमा के कतल समय दीगर संगीन जराइम में मुलबिस होने का बराहरास इजाम लगा दिया है और सारे मौमले में बद्धनामे जमाना बिश्नोई गैंग का नाम भी सामने आ रहा है lorence vishnahवी देखो उसने crime करा वो जेल में जेल में क्यों है लोररेंस विष्णोई है उसने गलत कंरा जेल में जाएगा मैं सरफ एक चीज जानता हूँ कि लॉरेंस विष्णोई से खाल इस्तानियों का ग realms ऊप इजाता है हमने उसामामिल लादेन का नाम सुना हम जागर नायक को देख रहे हैं पड़ा अश्लील ठरकी पेडोफाइल जैसा है हाफिस सही बड़ा बश्चकल जैसा है पहली बार तो मैंने देखा है कि कोई हैंसम हंक कोई गैंगस्टर हमारे सामने नजरों के आया है तो इतनी तेजित और इतनी प्रिशानी क्यों है हालो फ्रेंड्स स्वागत है आपका हमारे न्यूज प्लस सेंट्रल चैनल में आये देखते हैं एक पाकिस्तानी न्यूज के लेटेस्ट विडियो को आज लौरेंस विश्णोई भारत के साथ साथ विस्व के कई अन्य देशों में चर्चा का मारा गया जिसके बारे में यह रिपोर्ट है कि बाबा सिद्दगी का कनेक्शन मुंबई के खान गैंग से थे और वह उन गैंग को बाबा सिद्दगी के द्वार आउपरेट किया जाता था लौरेंस विश्णोई के द्वारा बाबा सिद्दगी की हत्या करवाने से बॉली पाकिस्तानी मीडिया सबसे पहले मेड़क की तरह कुद पढ़ते हैं तो चलिए देखते हैं पाकिस्तानी मीडिया के एक छोटे से वीडियो को प्रॉपर वह लोग उनसे डरते नजर आ रहे हैं जेल में रहते हुए ऐसा कैसे पॉसिबल है कि इतना डर कहीं ना कहीं ऐसा तो नहीं होता कि मलत पुलीस की कोई स्पोर्ट या कुछ ऐसी स्पोर्ट होती है बहर पॉलिटिशन की स्पोर्ट होती है जिसकी वज़ा से ऐसा अबने दाओब इभाहिम का नाम सुना बड़ा बडशकल सा था, पहली बार तो मैंने देखा है कोई रहने हैं कोई आंसम हंक, बोड़ी बिल्डर टाइप का गैंसर्ण की गैंसर्ण सामने नजरों के आया है तो इतनी उतेजीत और इतनी प्रिषानी क्यों है। लॉरन बिश्नोई बाके में गैंग्स्टर है और सिदु मुसा वाला के छाती पर जब तरजन से ज्यादा गोलियां बरसी और उसके बात से ही लॉरन बिश्नोई का नाम दुनिया में बहुत नर्चाय आम पर आ गया बिश्नोई कोई जाहिल नहीं है लॉरन बिश्नोई किया हुआ था लेकिन पहला क्राइम जब वो पंजाब युनिवर्सिटी में स्टुडेंट पॉलिटिक्स में जॉइंग किया और वो हार गया तो जो जीता था एसो पी यू को उसी को उसने गोली दाग दिया था अब आती है बात बाबा सिद्धिकी तो बाई बाबा सिद् कि ने बॉलिवूड पर इतना ज्यादा अपना हुकम का इकव चलाता था कि कौन हिरोइन को काम मिलेगा और कौन हीरों को काम मिलेगा ये भी भावात सिद्धिकी यहां पर ही तेह हुता था अब आती है बात सल्मान खान की तो सल्मान खान ने हमेशा किसको किसको स्टार बनाया है सल्मान खान ने स्टार बनाया है मनबर फारुकी को सल्मान खान ने स्टार बनाया सना कान को अभी हालिया में बनाया था अदनान शेख को तो सल्मान खान और सल्मान कान के सर से अभी तक वो दाओद इबराहिम की दोस्ती का भूत नहीं उत्रा है सल्मान खान अभी भी सोच रहा है कि ये 21 सदी और 2024 में भी वो ही हुक्म का एक का चलाएगा जो कभी वो दाओद इबराहिम के जमाने में चलाया करता था हजारों लाखों नए अक्टर और अक्टरिस की जिंदेगी बरबाद करता था सल्मान खान जिस पर उंगली रखेगा उसी को बॉलिवुड में काम मिलेगा सल्मान खान जिस पर उंगली नहीं रखेगा उसको बॉलिवुड में काम नहीं मिलेगा अपने एहंकार और अपने सो तो मुझे ऐसा लगता है कि कर्मा इस भूमरेंग अब मैंने देखा के महाराश्च में बहुत सारे मुसल्मान हैं जो लंबी लंबी डाढ़ी रख करके अब आती है अपनी विदेश यात्रा में जब भी बाहर जाते हैं भारत विरोधियों से मिलते हैं ऐसे ऐसे ओर्गनाइजेशन के लोगों से मिलते हैं जो खुल करके भारत का विरोध करता है अब आती है बात कि हमारे भारत की राषदानी डिली में आतिशी मरलीन जो वह अभी मुखे मंतरी करके बैठी हैं आतिशी मरलीन की अम्मी जान जो है वह अवजल गुरू के और्गनाइजेशन की member थी अवजल गुरू की को जब replace की सजा सर्वुचे नेयाईपालिका ने तो आतिशी मरलीन जो अभी हमारे भारत की राजदानी दिली की मुख्य मंतरी बन करके बैठी है वो गई थी प्रेसिडेंग से मिलने के लिए वहां पर गुहार लगाया था उन्होंने के अफजल गुरू को फासी नहीं ओनी चाहिए वो उनके लिए हीरो था और हमारे भारत म जिनिम समुदाये ने याको मेमन की जनाजे की नमाज को नमाज करवाया और सहलाब की तरह मुसलमान गए तो हम उनको भी आतंकि मानले जो जो गए थे अब आती है बात कि हमारे भारत में अफदल गुरु के समर्थक है, हमारे भारत में हसन नसरुला के समर्थक है, हमारे भारत में जाकर नायक के तीन मिलियन समर्थक है, हमारे भारत में इरान के आतंकियों के समर्थक है, हमारे भारत में खालिस्तान के आतंकियों के समर्थक है, झाल झाल झाल